चीन में तबाही मचाने के बाद कोरोना वायरस अब दूसरे देशों के लिए मुसीबत बन गया है। चीन के बाद अब इटली और ईरान कोरोना वायरस के सेंटर बन गए हैं। इटली में यह हालत है कि एक दिन में 133 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि ईरान में उनपचास लोगों ने दम तोड़ दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जानलेवा कोरोना के कारण अब तक 3200 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि करीब सवा लाख लोग संक्रमित पाए गए हैं। बताया जा रहा है कि इटली में कोरोना से पिछले 24 घंटे में 133 लोगों की मौत से हड़कंप मच गया है। उधर ईरान में रविवार को कुल उनपचास लोगों की कोरोना से मौत हो गई है। वहीं ईरान में 24 घंटे के अंदर मौत का अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है। ईरान में 24 घंटे में सात सौ तिरालीस नए कंफर्म केस सामने आए हैं। वहां मौत का आंकड़ा एक सौ चौरानवे तक पहुंच गया है। इटली में कोरोना का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। इटली रविवार को कोरोना वायरस के मौत के मामले में दुनिया में दूसरे स्थान पर पहुंच गया है। इससे ज्यादा मौत सिर्फ चीन में हुई है। इटली के बाद दक्षिण कोरिया का नाम है, जहां कोरोना वायरस के मामले काफी तेजी से बढ़ रहे हैं। इटली की नागरिक सुरक्षा एजेंसी के मुताबिक देश में अब तक तीन सौ छाछठ लोगों की मौत हो चुकी है। एहतियात के तौर पर इटली ने एक बड़े कदम का ऐलान करते हुए रविवार को अपनी एक तिहाई आबादी की आवाजाही पर रोक लगा दी है। प्रधानमंत्री यूसेप कोंते ने इस संवैधानिक आदेश पर हस्ताक्षर किया। इटली की आबादी लगभग 6 करोड़ है और इस आदेश के बाद इटली के लगभग 160 लाख लोगों की आवाजाही पर रोक लग गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.